बालों को झड़ने से रोकने के लिए, लंबा, घना और सुंदर बनाने के लिए, चोटी को मोटा करने के लिए आज के इस वीडियो में एक बहुत ही कमाल का हैक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज मैं आपको एक बहुत ही इफ़ेक्टिव हेयर मास्क बनाना सिखाऊँगी, जिसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है एलोवेरा का। एलोवेरा का पौधा अपने घर पर ज़रूर लगाइए। एलोवेरा के पौधे के काफ़ी सारे चमत्कारी फ़ायदे होते हैं। हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए ये पौधा किसी औषधि से कम नहीं है। एलोवेरा का प्लांट आपको किसी भी पास की नर्सरी में आसानी से मिल जाएगा। काफ़ी लो मेंटेनेंस प्लांट है, इस पौधे को अपने घर पर ज़रूर लगाइए। तो एलोवेरा की मदद से आज हम एक काफ़ी इफ़ेक्टिव सा हेयर मास्क बनाएँगे, जो कि हमारे हेयर फॉल को बिल्कुल ज़ीरो ही कर देगा। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की एलोवेरा लीफ का यूज़ करा है। इसके अलावा मैं यहाँ पर मेथी दाने का इस्तेमाल कर रही हूँ। मेथी दाने में निकोटिनिक एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ये हमारे स्कैल्प पर न्यू हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने में मदद करता है। अगर आपके भी बाल कम हैं या फिर स्कैल्प में कहीं कहीं पर बॉल्ड पैचेस आना शुरू हो गए हैं, गंजापन आना शुरू हो गया फिर कहीं कहीं पर बाल बिल्कुल पतले हो गए हैं तो मेथी दाने का इस्तेमाल करने से हमारे स्कैल्प पर बेबी हेयर आना शुरू हो जाते हैं, न्यू हेयर ग्रोथ भी होना शुरू हो जाती है। तो मेथी और एलोवेरा की मदद से आज हम हेयर मास्क प्रिपेयर करेंगे। कई सारे लोग केवल एलोवेरा के जेल का यूज़ करते हैं, छिलके को बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन एलोवेरा का ये जो छिलका है ना, ये भी बड़ा उपयोगी होता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एलोवेरा को छिलके सहित ही यूज़ करा है। आखिरी चीज़ जो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे वो है दही। ताज़े दही का यूज़ करें। दही हमारे बालों के लिए नेचुरल कंडीशनिंग का काम करता है। हमारे बालों में से फ्रिज को रिमूव करता है, बालों को सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है, इवन टेक्सचर प्रोवाइड करता है हमारे बालों को दही। तो चलिए अब इस हेयर मास्क को बनाने के लिए सभी चीज़ों को ब्लेंडर में डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर लगभग एक कटोरी एलोवेरा के पीसेस, एक से दो चम्मच हम इसमें डालेंगे मेथी दाना और चार से पाँच चम्मच हमें इसमें डालना है दही। फिर आपको सभी चीज़ों को ब्लेंड करना है और इसका चिकना सा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। कहा था ना मैंने, इस हेयर मास्क को बनाना बहुत ही इजी है। इसे आपको वीक में केवल एक बार यूज़ करना है, पूरे बालों पर, बालों की लंबाई पर, बालों की जड़ों पर अप्लाई करना है आपको और इसको लगा कर रखना है एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद आप अपने बालों को किसी माइल्ड शैम्पू से वॉश कर सकते हैं। ये इंस्टेंटली हमारे बालों में शाइन ऐड करने का काम करता है। बालों में वॉल्यूम आती है, फ्रिज रिमूव होती है, बाल सिल्की, शाइनी और स्मूथ भी बनते हैं। इस हेयर मास्क को कुछ बार इस्तेमाल करने के बाद आपको अपने बालों के टेक्सचर में मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। वन मंथ का चैलेंज लेकर देखें। हफ़्ते में केवल एक ही बार लगाना है एक घंटे के लिए आपको। ये आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा सिल्की शाइनी बनाने का काम करेगा। हेयर फॉल भी कंट्रोल में हो जाएगा। और तो अगर आपको हेयर मास्क बनाने का तरीका पसंद आया हो तो ढेर सारे लोगों तक वीडियो को शेयर ज़रूर करें।